कपड़े से जादा बिग गया बाजार में कफन हाकिम ये कह रहा है कि सब ठीक ठाक है साथियों आप लोगों ने एक मुहावरा सुना होगा चोरी और सीना जोरी यही हालत इस समय मोधी सरकार की है हिंदुस्तान के लोगों की साड़े छे करोन वैकसीन मोधी जी ने विदेशियों को बेज दी देश के लोग वैकसीन लगाने के लिए लंबी-लंबी कतारों में खडे हैं घंटों इंतजार करने के बाद केंद्र बंद किये जा रहे हैं registration के नाम पर online बेवस्ता है और आम आदमी अपना registration नहीं करा पा रहा है और इस vaccine के संकट के खिलाफ अगर लोगों नो पोस्टर लगा कर विरोध दर्च करा दिया तो उनको गिरफतार किया जा रहा है आटो वालों ने सिर्फ ये लिख दिया कि भाई मोदी जी आपने हमारे बच्चों की vaccine विदेशियों को क्यों दे दी इस पर उनको गिरफतार कर लिया गया दिहारी मजदूरों ने अगर पोस्टर लगा दिया तो उनको गिरफतार कर लिया गया ये किस प्रकार की ताना साही है ये किस प्रकार की चोरी और सीना जोरी है आप हिंदुस्तान के लोगों की साड़े छे करोण vaccine विदेशियों को बेच दे वो गुनाह नहीं वो गलती नहीं वो अपराद नहीं लेकिन अगर उसके खिलाफ कोई पोस्टर लगा के अपना विरोध दर्ज कराता है तो उसको आप उठा कर अंदर कर देंगे उसको जेल में डाल देंगे तो इसलिए मैंने सोचा पुलिस की जाँच में समय बर्बाद करने की जरूरत ना पड़े और ये पोस्टर मैं भी लेकर बैठा हुआ हूँ आपको कोई जाँच करने की जरूरत नहीं है और मैं भी यही कह रहा हूँ कि मोदी जी हमारे बच्चों की वैक्सीन विदेस क्यों भेज़ दी अब अगर ये कहना और ये लिखना गुना है तो आप तत्कार हम लोगों को गरिफतार करके जेल में डाल दीजिए जितनी संगीन धाराओं में अफाई आर लिख सकते हैं अफाई आर लिख दीजिए मुकदमा दर्ज के दीजिए जो कारवाई करना हो करिये लेकिन हम लोग बार बार इस सवाल को आप से पूछेंगे कि मोदी जी आपने साथे छे करोड वैक्सीन विदेसियों को क्यों बेच दी